हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं बैलेंस एंड विजडम। और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ को मर्ज कर सकते हैं, जो भी आपका गोल है उसको अचीव करने के लिए, जो भी अगेन आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाह रहे हैं। और देखिए बहुत ही सब्र, बहुत ही पेशेंस के साथ आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और कहीं देखिए एक बैलेंस भी अगेन मैं कहूँगी लाना चाह रहे हैं। पीछे किसी भी चीज़ को अगर आप बहुत ज़्यादा कर रहे थे या फिर बहुत कम कर रहे थे तो उसमें भी अगेन एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं। और देखिए ये सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है ज़रूरत से ज़्यादा प्लानिंग कर रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है आप ज़रूरत से ज़्यादा एक्शंस ले रहे थे, या फिर से मैं कहूँगी कोई भी चीज़ अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे थे तो उसी में ही एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए विजडम का कार्ड कहता है कि बहुत ही समझदारी के साथ आप हर चीज़ को डील करते हुए दिख रहे हैं। और अगर देखिए अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड किसी नॉलेज को आपको गेन करना पड़े या फिर अपनी किसी स्किल को अपडेट करना पड़े, उसके लिए भी आप रेडी दिख रहे हैं। आप किसी से गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग या तो ले रहे हैं या फिर किसी को गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग दे रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि देखिए लाइफ ने जो भी आपको लेसन्स दिए, जो भी आपकी लर्निंग रही आपके एक्सपीरियंस की तरफ से, उनको भी कहीं इस वीक आप चीज़ों में you know apply करना चाह रहे हैं। कहीं देखिए नटशेल में मैं फिर से कहूँगी कि बहुत ही समझदारी के साथ आप काम लेना चाह रहे हैं, आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, आप किसी भी चीज़ को लेके जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए six of cups and hope के कार्ड्स हैं। और देखिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहीं पास्ट की बात करता है, तो इस वीक या तो पास्ट की किसी मेमोरी, पास्ट के किसी इवेंट, पास्ट के किसी सिचुएशन पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट से कोई चीज़ आपकी करंट लाइफ में आ रही है। लेकिन देखिए जो भी हो, कहीं डीपर लेवल के लिए होप का कार्ड कहता है कि एक उम्मीद जाग रही है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप मायूस हो रहे थे, आपने उम्मीद खोई थी, तो फिर से मैं कहूँगी वो उम्मीद जागती हुई दिख रही है, आपको एक डायरेक्शन मिलती हुई दिख रही है। और देखिए सिक्स ऑफ कप्स के कार्ड को हम फिर से देखें तो ये कार्ड कहीं रिलेशनशिप्स पे फोकस करने की बात करता है, लव्ड वंस के साथ टाइम स्पेंड करने की बात करता है, चीज़ों को, लोगों को लेकर इमोशनल और सेंटिमेंटल भी होने की बात करता है, क्योंकि सिक्स ऑफ कप्स के नीचे यहाँ पे होप का कार्ड है। तो देखिए ओवरऑल एक ब्यूटीफुल सी एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में या फिर पर्सनल फ्रंट में जो भी रिलेशनशिप्स हैं या फिर कोई खास रिलेशनशिप है उसके लिए रहती हुई दिख रही है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है सीक द ट्रूथ. और देखिए इसी वीक के लिए किसी और साइन का भी सिमिलर सी एनर्जीज़ का कार्ड था, उनको भी मैंने यही कहा, आपको भी यही कहूँगी कि कितनी बारी होता है कि सच को हम अपनी लाइफ में एक्सेप्ट ही नहीं करते, हम एक डिनायल मोड में रहते हैं क्योंकि हमें पता होता है कि अगर हम सच को एक्सेप्ट कर लेंगे तो हम हर्ट होंगे। और देखिए एक रिलेशनशिप का एग्जाम्पल मैंने उन्हें दिया था और वही मेरे माइंड में अभी भी है कि कितनी बारी देखिए एक जन होता है वो कमिटमेंट चाहता है और दूसरा जन कमिटमेंट देने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं होता है। वो बहुत क्लियरली कम्युनिकेट करता है कि भाई मैं कमिटमेंट नहीं दे सकता हूँ, और फिर भी you know दूसरा जन इतना प्यार में डूबा होता है कि वो रिलेशनशिप में आगे बढ़ता है, अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, एनर्जीज़ को इन्वेस्ट करता है और आगे जाके फिर बहुत परेशान होता है क्योंकि सामने वाला बहुत ही क्लियरली कह देता है कि भाई मैंने तो आपसे वादा ही नहीं कहा किया कमिटमेंट का, आप क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए फिर कन्फ्यूजन होती है, फिर हम परेशान होते हैं। तो इसी तरीके से जब हम एक क्लैरिटी अपनी लाइफ में लेकर चलते हैं, जो भी चीज़ें हैं उनके प्रोज एंड कॉन्स को देखते हैं, सच को, रियलिटी को एक्सेप्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं बिल्ड करते हैं, स्पेशली जब you know सामने से हमें वो नहीं दिख रहा जो हम चाहते हैं, तो बियॉन्ड द पॉइंट हम हर्ट नहीं होते हैं। और इसी चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें।
एंड चक्रा से आप लोगों के लिए हार्ट चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।